जो हमने एरे के टाइप देखे थे, एक तो था सिंगल डायमेंशनल, तो ये तो हमने देख लिया, जो सिंगल डायमेंशनल जो था हमने एरे का जो भी फंक्शन में भी कैसे पास करते हैं। सेकेंड जो है हमारा डबल डायमेंशन, और इसके बाद मल्टी डायमेंशनल भी होगा। तो मल्टी डायमेंशनल मैं लास्ट में करूँगा, क्योंकि वो ऐसा हो सकता है कि मतलब वो बेसिक अगर कोई नया है, beginner है, तो उसको थोड़ी सी डिफ़िकल्टी हो सकती है। तो वैसे भी हमारे कॉलेजेस में जितने सारे असाइनमेंट्स होंगे, चाहे जो भी टीचर प्रोग्राम देंगे, वो सारे टू मतलब डबल डायमेंशन में ही ख़त्म हो जाते हैं, उससे ज़्यादा के नहीं आएंगे प्रोग्राम। हम बाकी अगर ख़ुद से ज़्यादा सीखना है, चाहे कुछ भी एक्सप्लोर करना है चीज़ों को, तो वो मतलब बाद में खुद से भी आप कर सकते हैं या फिर बाद में वो देखेंगे हम। तो अभी क्या है, जैसे 2 dimensional array हम देखते हैं, तो यहाँ पे 2D arrays, 2D arrays just ये हम ऐसा बोल सकते हैं जैसे इसमें 2 डायमेंशनल होगा। तो यहाँ पे अब इसका एग्जाम्पल क्या होगा, जैसे इसका बेस्ट एग्जाम्पल मैट्रिक्स ही होता है। हम्म, तो जैसे अब अगर हमारे पास एक मैट्रिक्स है, उसका डेटा है 1 2 4 6 7 4 2 6 8। अब अगर ये एरे है तो ये हमारा 2D array का पार्ट हो गया। हाँ, उसी तरीके से अगर, और इसका क्या हो गया, थ्री बाई थ्री का हो गया। अब एक टू बाई टू का भी हो सकता है, 1 4 3 4। तो इसको ये सारे जितने हैं 2D array, तो इनके ऑपरेशन हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए हमें क्या है कि दो लूप चाहिए होता है। एक जो लूप होता है ये आउटर लूप चलता है, ध्यान रहे कि ये जो एक लूप होगा ये आउटर लूप रहेगा, जो ये भी देखता है रो वाइज, रो वाइज होता है। बहुत लोगों को ये भी कंफ्यूजन हो जाता है रो वाइज कॉलम वाइज, जो बोलते हैं रो वाइज यानी कि इसको रो वाइज कही तो कॉलम वाइज होता है, सही है। लेकिन मैं जो है रो वाइज यहाँ पे ऐसे बोला कि इधर फिर इधर वाला मैं इसको पूरा रेफरेंस कर रहा हूँ, फिर इसको रेफरेंस कर रहा हूँ, फिर इसको, यानी कि पहले मैंने इस पे बात किया, फिर इस पे बात किया और फिर इस पे बात किया। तो यानी कि ऊपर से हम नीचे आ रहे हैं, तो ये रो वाइज मैं उस तरीके से मैं इस पे बात नहीं कर रहा, ये वाला ये वाला ये कॉलम वाइज होगा। मैं क्या इस पूरे होल को एक कंसिडर कर रहा है, इसको होल को एक कंसिडर कर रहा है, इसको होल को एक कंसिडर कर रहा है। और हमें पता है कि ये जो होता है हमारा कॉलम होता है और ये जो होता है हमारा रो होता है। तो ये एक जो राउट आउटर लूप होगा ये रो वाइज चलेगा, फिर जो इंटरनल एक लूप होगा ये कॉलम वाइज होगा, कॉलम वाइज। तो और उसके लिए हम दो एक वेरिएबल लेते हैं आई और जे।
तो उसके थ्रू वो हमारे ऊपर लॉजिकल डिपेंड करता है कि हमें कि आउटर के लिए आई ले रहे हैं या जे ले रहे हैं या जो भी, या इंटरनल के लिए क्या ले रहे हैं। तो वैसे भी हम कन्वेंशनल वे यूज़ करेंगे तो इसलिए ज़्यादा कन्फ्यूज़न भी नहीं होगी। जो टीचर बताएंगे आपके कॉलेज में वही होगा या फिर जो बुक में मेंशन रहेगा वही, बट फिर भी आप अपने तरीके से अगर आपको लगता है मैं डिफरेंट कर सकता हूँ तो कोई इशू नहीं है। अब क्या है कि जैसे सबसे पहले हम देखते हैं कि इनिशियलाइजेशन, डिक्लेरेशन पहले देखते हैं। हम्म। डिक्लेरेशन कैसे करेंगे, तो जस्ट जो भी हमारा वेरिएबल रहेगा, जैसे एरे हो गया, और यहाँ पे हम टू डायमेंशन की ज़रूरत पड़ेगी, तो ये हमारा टू डायमेंशनल। अब जैसे यहाँ पे हमने दे दिया थ्री और फोर, दूसरा हमारा दे दिया हमने एरे और यहाँ पे फोर और यहाँ पे टू दे दिया। तो ऐसे हम वो कर सकते हैं, डिक्लेयर कर सकते हैं। तो अब अगर हम जब ने डिक्लेयर किया यहाँ पे, तो ये जो होता है ना, ध्यान रहे जो फर्स्ट वाली कॉलम, तो ये रो नंबर ऑफ रोज होता है, और जो सेकंड है ये क्या होता है, नंबर ऑफ कॉलम। तो यानी कि फर्स्ट में अगर बात करें इसमें, तो इसमें थ्री कॉलम होगा और फोर एलिमेंट, यानी कि एलिमेंट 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 एलिमेंट, यानी कि फोर एलिमेंट हो गए। और ऐसे ऐसे कितने हैं, तीन रो होंगे। तो ये हमारा बन गया, यानी कि इसमें क्या है, रो थ्री है, तो वही मैं बोल रहा कि ऐसे एक दो तीन रो हो गए, और फिर कॉलम एक दो तीन चार कॉलम हो गए। उसी तरीके से ये जो है इसमें क्या होगा कि फोर रो होगा और टू कॉलम होगा, one two one two one two one two. तो, तो वो हमारे ऊपर हमारे रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम जो है डिक्लेयर कर सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा डिक्लेरेशन वाला पार्ट। डिक्लेरेशन के बाद अब हमारा देखते हैं कि कैसे इसको हम इनिशियलाइज करेंगे और एक्सेस कैसे करेंगे। अब यहाँ पे एक तो वो हमने डिक्लेयर देख लिया, डिक्लेरेशन वाला पार्ट। देन अब आता है initialization. Initialization में आ, कैसे होगा, जैसे किस तरीके से हमने वन डी एरे में किया था कि पहले से हमने वैल्यू दे दिया, तो इसमें भी हम दे सकते हैं। तो अब जैसे यहाँ पे मैंने दिया एरे, और यहाँ पे अभी फ़िलहाल के लिए नहीं, छोड़ते हैं, three is to three by two, यानी कि नंबर ऑफ रोज़ थ्री है और नंबर ऑफ कॉलम जो है टू है। तो यहाँ पे हम इक्वल का साइन दे देंगे। यहाँ पे हमने ब्रैकेट स्टार्ट किया और यहाँ पे क्या है कि रोज़ तीन है और एलिमेंट टू है। तो यानी कि यहाँ पे हमने क्या दे दिया, वन दिया, कॉमा टू दिया, यहाँ पे थ्री दिया, फोर दिया, फाइव दिया, सिक्स दिया और हमने ये क्लोज कर दिया। और ये सारे को हमने फिर यहाँ पे क्लोज कर दिया, यहाँ पे कॉमा, यहाँ पे लास्ट में कॉमा नहीं देना, ध्यान रहे। तो ये क्या हो गया हमारा, हमने इसमें इनिशियलाइज कर दिया, जो भी मतलब जितने सारे वैल्यूज़ हैं हमने उसमें क्या कर दिया कि उसमें इनिशियलाइज कर दिया। जिस तरीके से हमारा जो वन डी एरे था तो उसमें हमने कर दिया। अब यहाँ पे क्या है कि इसको हम दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। तो दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि जैसे आ, वैसे ये एक और बात ध्यान में रखनी है कि ये जो होता है हमारे बस ही, हम जो प्रोग्रामर होते हैं ये बस हमारे लॉजिकल थिंकिंग है। एक्चुअल में जो डेटा ये जो स्टोर रहेगा ना मेमोरी में, वो बस ऐसे ही स्टोर होगा, क्या बोलते हैं, कंटिन्यूअस। ये जो भी डेटा होंगे one two three four five six, चाहे कितना भी डायमेंशन का आप एरे ले लो, मतलब three D array, four D array, तो सारे में जो डेटा होगा ना वो मतलब जो सेम वाइज ऐसे ही असाइन होगा। तो दूसरे तरीके से हम इसको क्या कर सकते हैं कि ये जो हमारा एरे है, एरे थ्री टू, तो इसको हम सिंपली भी ऐसे भी लिख सकते हो, one two three four five six ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी इनिशियलाइज कर सकते हैं हम, इसमें कोई इशू नहीं होने वाला। अब यहाँ पे क्या है, आ, एक हो गया, हाँ ये तो हो गया हमारा initialization. अब इसको एक्सेस हम कैसे कर सकते हैं, तो एक्सेस करने के लिए हमारे पास क्या होगा कि जैसे यहाँ पे फॉर लूप लिया, i is equal to zero, i less than, यहाँ पे क्या है ध्यान रहे कि जो आउटर लूप रहेगा उसको हम इसके लिए एक्सेस कर रहे हैं रोज़ के लिए। तो रोज़ यहाँ पे कितने हैं, थ्री है, और आई प्लस प्लस यहाँ पे क्लोज कर दिया, फिर फॉर, फिर और यहाँ पे j is equal to zero, j less than, यहाँ पे कॉलम कितने हैं, टू हैं, और जे प्लस प्लस, और यहाँ पे हमने कर दिया। उसके बाद हम क्या कर रहे हैं, scan F percent D and Array of I array of J और यहाँ पे क्लोज कर दिया, यहाँ पे क्लोज कर दिया। तो एक बार हमने ये क्या होगा, जैसे एग्जांपल अगर किसी प्रोग्राम में हमें यूज करना हो एज अ डेटा लेने के लिए, और अगर प्रिंटफ करना हो मतलब डेटा प्रिंट करना हो, तो हम बस इसको स्कैनएफ को रिप्लेस कर देंगे प्रिंटफ से, तो हमारा हो जाएगा। तो अब यहाँ पे क्या है कि कैसे ये वर्क करेगा, तो अब ड्राई रन करके देखते हैं और इसमें हम वैल्यू जो है असाइन करके देखते हैं। अब यहाँ पे क्या है कि आई यहाँ पे, यहाँ पे मैंने लिखा आई और यहाँ पे जे। तो अब यहाँ पे आई जब फर्स्ट टाइम लूप चला तो वहाँ पे जो आई कितना है, ज़ीरो है। ओके, तो आई ये कंडीशन ट्रू हुई। ओके, तो और यहाँ पे कंडीशन चेक हुआ, zero is less than three. Okay, इसको एक्सप्लेन अच्छा कर ही देता हूँ। हाँ, तो यहाँ पे कंडीशन ट्रू हुई, फिर यहाँ पे आया तो जे, जे, जे कितना है, ज़ीरो है। ज़ीरो होने के बाद तो ये इसमें भी ज़ीरो आ गया, ये भी ट्रू हुआ। तो अब क्या करेगा, स्कैन करेगा और एक यहाँ हमारे पास एलिमेंट है थ्री बाई टू का, कितना है, थ्री रोज हैं। ओके, ये नहीं है। तो अब यहाँ पे आया, अब सपोज कि डेटा यूज़र ने दिया, तो अभी क्या है, ज़ीरो ज़ीरो है और यूज़र ने एक डेटा दिया फाइव। अब जब फाइव दिया तो यहाँ array of zero zero. Okay, तो यानी कि ये क्या है कि अगर रो हम देखें और यहाँ पे कॉलम, तो कॉलम ये हमारा ध्यान रहे कि ज़ीरो से स्टार्ट होगा इंडेक्स, तो ज़ीरो ज़ीरो वन टू ऐसे जाएगा और ये ऐसे जाएगा। तो अभी क्या है, ज़ीरो ज़ीरो, तो ज़ीरो और ज़ीरो ये एलिमेंट आ रहा है, तो यहाँ पे फाइव आके स्टोर हो गया। फिर नेक्स्ट टाइम क्या हुआ कि अभी ये लूप एंड हुआ, फिर ये जे प्लस प्लस हो गया, जे कितना हो गया, वन हो गया। तो यानी कि जे का अभी जो वैल्यू है यहाँ पे वन हो चुका है। और फिर से यहाँ पे कंडीशन ट्रू मिली, फिर से एक वैल्यू स्कैन किया, तो ज़ीरो और वन, यानी कि ये जो है आई, आई इधर वाला, ये इधर वाला आई चल रहा है और इधर वाला ये जे है, तो ज़ीरो आई कितना है, ज़ीरो है, तो ये इसी पे रहेगा। और जे कितना है, वन हो गया, और डेटा थ्री आया तो थ्री आ गया। अब यहाँ पे टू होगा, कंडीशन फेल होगा, तो अब यहाँ से बाहर जाएगा। अब क्या हुआ, अब आई वन हो गया, तो यानी कि आई अब वन हो गया, और जैसे वन हुआ जे फिर से शुरू से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि जे ज़ीरो हो गया, तो अब वन ज़ीरो, तो यहाँ पे वन ज़ीरो क्या है, ये वन और ज़ीरो, तो वो नेक्स्ट डेटा यहाँ पे आ गया जैसे सिक्स। फिर यहाँ पे क्या होगा कि ये वन ही रहेगा और ये अपडेट हो जाएगा वन वन, तो वन यहाँ पे क्या वन और वन, तो यहाँ पे जैसे सपोज कि टू आ गया डेटा। फिर उसी तरीके से फिर यहाँ पे आएगा तो अब आई चेंज हो गया टू और ज़ीरो, तो टू ज़ीरो पे यहाँ पे सपोज कि टू आ गया, यहाँ पे थ्री आ गया, तो ये जो डेटा होगा इसमें स्टोर हो गया। अब स्टोर होने के बाद फिर इसको एक्सेस करना होगा तो फिर उसी तरीके से एक्सेस भी हो जाएगा।
तो अभी इसको और मेरे ख्याल से ये क्लियर हो गया, क्योंकि वैसे वीडियोज़ बहुत, ये जो वीडियो बहुत लंबी हो रही है, मैं इसमें और कुछ भी प्रिंट के लिए नहीं बताऊंगा क्योंकि बिना मतलब का कोई फ़ायदा है नहीं। बस ध्यान रहे कि यहाँ पे जैसे जिस तरीके से हमारा स्कैन एफ करके हमने किया, बस यहाँ पे एम्परसेंड यूज़ किया, प्रिंट एफ कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा डिक्लेरेशन और initialization, और इसको क्या बोल सकते हैं, एक्सेसिंग ऑफ क्या, हाँ 2d array. तो अब इसके बाद एक एग्जांपल देखते हैं।